दोस्तों, एक student के लिए good decision making का बहुत ही बड़ा रोल है उसकी life में क्योंकि good decision making अगर है, तो यही आपके जीवन की दिशा और दशा तैंकर देता है आप किस तरह का जीवन बिताने वाले हैं, यह आपकी good decision making ability पर निर्भर करता है यानि कि bad decision making हमें नहीं करनी, हमें सिर्फ good decision making करनी है अब यह ability कैसे develop करें, तो जो सबसे पहला सूतर मैं आपके साथ इस वीडियो में share करने वाला हूँ good decision making for students के लिए वो है कि clarity in thoughts, जी हाँ, clarity in thoughts देकि हम सभी distraction के शिकार हैं, हमने आज जीवन distraction की practice करी है और हम सभी distraction के outcome बन गए हैं, अब इसका उल्टा करने की जरूरत है अब जरूरत है कि focus की practice करना शुरू करें, जब आप focus की practice करना शुरू करेंगे तो आपका mind focused होगा जब आपका mind focused होगा तो unnecessary के thoughts आपके mind में नहीं आएंगे और जब आपके mind में unnecessary यानि की बेवजह के thoughts नहीं होगे, आपका दिमाग खाली होगा तो आपकी thinking में clarity आना शुरू हो जाएगी तो सबसे पहला जरूरी इतत्व है, सबसे पहला जरूरी element है, सबसे पहला essential element है कि आप clarity in thoughts रखें और इसके लिए अपने mind को clear रखना बेहद जरूरी है तो बेवजह है कि thoughts से बचें, focus की practice करें, distraction अपने life से कम से कम करें जल्दी ही मैं दूसरा वीडियो शेयर करूंगा दूसरे सूतर के साथ